Good evening everybody. Welcome to this very beautiful channel Hello Physics. This is Champions League you are watching. Uh, this is for NEET and JEE 2021. आज का जो हमारा लेक्चर है this is lecture number five everybody और ये लेक्चर जो है ये है previous year questions of gravitation. अब तक हम पहले सात चैप्टर्स कर चुके हैं। वी हैव स्टार्टेड अराउंड डेढ़ महीना पहले हमने स्टार्ट किया था चैंपियंस लीग, जिसमें हमने स्टार्ट uh, किया था काइनेमेटिक्स से। सो काइनेमेटिक्स से लेके सारे लाइन वाइज हम चैप्टर चल रहे हैं according to NCERT and now we are at gravitation last topic, right. हमारी जो डेली क्लास है एवरीबॉडी वो uh, हो सकता है जब भी क्लास लाइव होगा तो वो चार बजे होगा, तो याद रखिएगा टाइम जो है वो बारह बजे से एक्चुअली चार बजे हो जाएगा, ठीक है। Um, <clears throat> this is me actually Nitin Arora, BTech from IIT, have seven years of teaching experience from Kota and I've produced top AIRs of IIT JEE. And ये हमारा टेलीग्राम चैनल है एवरीबॉडी। टेलीग्राम चैनल को जाके ज़रूर लाइक करो, ज़रूर ज्वाइन करो, बिकॉज यहाँ से आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहेंगी और आपका कोई भी लेक्चर जो है वो नहीं छूटेगा। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। At Unacademy you get subscribed courses. यहाँ पे आपको सब्सक्रिप्शन uh, अगर आप लेते हैं तो आपके लिए टॉप एजुकेटर्स का एक पूल खुल जाता है, वहाँ पे आप किसी से भी पढ़ सकते हो बहुत ही कम प्राइस में। एन ए टेन अगर आप कोड लगाते हैं टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको मिलता है। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के बारे में मैं आपको बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा at end of this lecture. तो एक साल के लिए जो सब्सक्रिप्शन अमाउंट है that is thirty four thousand six fifty after ten percent discount, जो कि आपको एन ए टेन कोड लगाने से होगा, right. And this is two year, okay, thirty four six fifty and fifty four hundred. Iconic subscription जो है ये एक मेंटरशिप प्रोग्राम है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन प्लस के साथ साथ आपको और एक्स्ट्रा बेनिफिट्स देता है, इसलिए थोड़ा सा अमाउंट भी उससे ज़्यादा है। एक साल के लिए सिक्सटी फाइव थाउजेंड, एक दो साल के लिए one lakh rupees, again after applying code which is N A ten. N A ten code लगाने से दस परसेंट का डिस्काउंट आपको मिलता है, राइट एवरीबॉडी। यूजीएमटी अनअकैडमी ने एक नई सीरीज स्टार्ट की है। This is a new category which is CLAT. CLAT is basically the entrance exam for law. इसके लिए एक नया यूट्यूब चैनल भी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए और उसको अगर आप लोगों का कोई भी फ्रेंड है, कोई भी आपका भाई बहन है जो लॉ की तैयारी कर रहे हैं, क्लैट की तैयारी कर रहे हैं, आप उनको ये चीज़ रेफर कर सकते हैं।
This is my profile at Unacademy, आप इसको जाके फॉलो कर लीजिए, बिकॉज यहाँ पे आपको जितनी भी स्पेशल क्लासेस, फ्री क्लासेस होती हैं वो आपको उसका लिंक आपको, उसका मैसेज आपको आ जाया करेगा। And this is my plus course which is going on from first of from seventh of November. और इस महीने हम मॉडर्न Physics और सेमीकंडक्टर पढ़ रहे हैं। इसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, this is a paid course, but वो सारे फ्री क्लासेस भी हैं जो आपको यहाँ पे दिख जाती हैं। आजकल मैं वेव ऑप्टिक्स पढ़ा रहा हूँ, वहाँ पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। सो एवरीबॉडी, आज हम करने जा रहे हैं PYQs, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। उसमें सबसे पहले क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन लास्ट क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, मैंने बोला था ये आपके लिए होमवर्क है, तो this is the question homework for you. अगर आपने कर लिया है तो सीधा आप आंसर मार्क कर दीजिए, नहीं किया है तो इसको पढ़िए और बताइए इस क्वेश्चन को आप कैसे करोगे। This a particle which is thrown with the escape speed, calculate the velocity at 3r. यहां से एक पार्टिकल को ऊपर थ्रो किया गया है एस्केप स्पीड से, ये ऊपर जाएगा, इन्फिनिटी तक पहुंचने की ये चाह रखता है, लेकिन ये सिर्फ अभी 3r पे ही पहुंचा है। 3r हाइट है बेटा, तो 3r हाइट होगा, तो ये हाइट 3r है। एक्चुअली ये हो जाएगा 4r बिकॉज आपको डिस्टेंस लेना होता है सेंटर से, राइट। इस पॉइंट पे इसकी स्पीड कितनी होगी वो आपको निकालनी है, ठीक है। ध्यान से देखें कैसे निकालेंगे। यहाँ पे बहुत ही आसान है निकालना बेटा। यहाँ से यहाँ तक हम क्या करेंगे, एनर्जी कंजर्वेशन कर देंगे। एक मेथड तो ये है कि यहाँ से यहाँ निकाल लो, और भी बहुत सारे मेथड्स हैं जो कि काफ़ी आसान हैं। अगर आपको समझ आए तो यहाँ से यहाँ तक निकाल लो, या फिर ऊपर से अगर पार्टिकल को जीरो वेलोसिटी से रिलीज किया है तो यहाँ पे आते आते उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, ये दोनों वी होंगी। यहाँ से यहाँ निकालना थोड़ा मुश्किल है, यहाँ से यहाँ निकालना थोड़ा आसान है। तो मैं इनिशियल पॉइंट इसको मान लेता हूँ, फाइनल पॉइंट इसको मान लेता हूँ। U initial plus K initial is equal to U final plus K final, ठीक है। तो ये पार्टिकल कुछ ऐसा है, यू इनिशियल ये वाला है, तो यहाँ पे इन्फिनिटी पे potential energy zero, kinetic energy zero. Finally यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगा, minus G, mass of earth small m upon distance r, कितना है फोर आर, बिकॉज सेंटर से आपको डिस्टेंस लेना होता है, ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा four r plus kinetic energy would be half small m v, small m से स्मॉल एम कैंसिल, वी आपको निकालना है under root of G M E on two r, this would be the answer. ये आपका आंसर आ जाए। तो इसको सोल्व करोगे तो you will get is this. मैंने बहुत आसानी से कर दिया, अगर आप इनिशियल पॉइंट इसको लेते और यहां से यहां करते तो मुश्किल हो जाता, बिकॉज एस्केप स्पीड से छोड़ोगे तो माई पार्टिकल इन्फिनिटी तक पहुंच जाता है। फिर मैंने कंसेप्ट पता क्या लगाया है, मैंने कंसेप्ट ये लगाया है कि यहां से, ध्यान से देखना मैंने कंसेप्ट क्या लगाया है, यहाँ पे हमने कुछ वेलोसिटी दी थी, मान लीजिए u, आपको निकालना था यहाँ पे वेलोसिटी v कितनी है। मेरे को ये पता है जब टॉमस पॉइंट पे वेलोसिटी जीरो है और मेरे को ये पता है कि सेम लेवल पे वेलोसिटी v होता है, तो मैं यहाँ से यहाँ वेलोसिटी सीधा रूट टू जी एच निकाल दूंगा रेदर देन यहाँ से यहाँ तक निकालते हो। समझ में आया? तो ये एक मेथड है, आप फॉलो कर सकते हैं या फिर आप इस और इसके बीच में लगा सकते हो, कैलकुलेशन थोड़ी सी लेंथी पड़ जाएगी, आंसर आ जाएगा 5.6 किलोमीटर पर सेकंड। अगर आपको कोई भी डाउट हुआ आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं कमेंट्स पढ़ूंगा और आपको नेक्स्ट लेक्चर में I will clear this out, right everybody. Next is a particle is thrown with escape speed VE from the surface of earth. Surface of earth से, अच्छा ये क्वेश्चन तो 5.6 ही। Next one, there is a black hole, black hole is an object. जल्दी से पढ़ लीजिए क्वेश्चन, ब्लैक होल के ऊपर है, and then I will give you, um, इसका हिंट। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। Is a black hole whose gravitation field is so strong that even light cannot escape it. To what approximate radius would the earth have to be compressed to become a black hole? ठीक है, लाइट को भी एस्केप नहीं होने देना है, मतलब यहाँ पे at this point escape speed अगर लाइट से भी बड़ी हुई तो लाइट भी बाहर नहीं जा पाएगी, तो इसका मतलब आपको एस्केप स्पीड को लाइट से भी बड़ा करना है, स्पीड ऑफ लाइट से भी बड़ा करना है। एस्केप स्पीड की वैल्यू होती है two G M E upon R E must be greater than velocity of light which is c. To what approximate radius? तो रेडियस आर ई आपको निकालना है, that would be less than that of c square upon R E उधर जाएगा, सी स्क्वायर नीचे आ जाएगा, ये हो जाएगा two G M E upon c square, right? This would be two G M E upon c square, right everybody? तो ये हो जाएगा, यहाँ से सोल्व करना है, two G M E C square की वैल्यू पुट करनी है, you have to find out answer. Answer would be approximately this one. Okay, तो अप्रोक्सीमेटली आंसर निकालना है, पूरा अच्छा से आंसर मत निकालने लग जाना, just have to find approximate answer, right everybody? Great, awesome. तो answer would be this one. Okay everybody, I hope आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से कर लीजिए, क्या होगा।
The dependence of intensity of gravitation field of Earth with distance r from the center of Earth is correctly represented by. Gravitation field का डिस्टेंस के साथ कैसे फर्क पड़ता है ये आपको बताना है, ठीक है। सबसे पहले तो gravitation फील्ड डिस्टेंस के इन्वर्सली मतलब नेगेटिव साइन होता है। आप इधर जाते हो तो gravitation फील्ड इधर होता है हमेशा, मतलब gravity, तो ग्राफ नीचे बनेगा या तो फर्स्ट या फिर सेकंड। और अंदर क्या होता है ये तो आपको पता ही है, अंदर प्रोपोर्शनल टू आर होता है, बाहर। वेरी वेरी इजी, इसमें कुछ भी नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन आप कीजिए। Next question everybody. Kepler third law states that the square of time period of the planet around sun is proportional to third power. बिल्कुल सही। If the mass of sun and the planet is this one, then as per Newton's law, F is equal to this one. बिल्कुल सही। The relation between G and K is described as. देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, T square is equals to K into R cube. मैंने आपको पहले ही केपलर थर्ड लॉ बताया हुआ है, K की वैल्यू कितनी होती है, ये होती है फोर पाई स्क्वायर। जिसने केपलर लॉज नहीं पढ़ा है मेरे से वो जाके केपलर लॉ देख ले, उसको दिख जाएगा। ये होता है फोर पाई स्क्वायर अपॉन के का value four pi square upon G mass of sun into R cube, ये होता है। तो के की वैल्यू हमें पता लग गई है, K is four pi square upon G mass of sun, right. आपको निकालना क्या है, you need to find out the relation between G and K. G and K के बीच में यही रिलेशन है, तो G K is equals to four pi square upon M E upon M S, sorry upon M S. तो ये भी होना चाहिए, तो ये हो जाएगा G M K upon four pi square. Answer would be G M K upon four pi square. ठीक है, तो ये मैंने कहाँ से लिया है, this is Kepler third, Kepler का तीसरा नियम, right everybody. Again next question आपके सामने है, जल्दी से बता दीजिए आंसर क्या होगा। There is a satellite S which is moving in the elliptical orbit around the earth, ठीक है। तो there is a satellite जो कि elliptical orbit around the earth, तो ये अर्थ है एवरीबॉडी, यहाँ पे एलिप्टिकल ऑर्बिट में मूव कर रही है अर्थ, सबको पता है this is earth, sorry this is sun, क्या बोल रहा हूँ मैं, this is sun and this is earth. Now the mass of satellite is very small, बिल्कुल सही है। Then acceleration at S, very very important question बेटा। The acceleration of S is always directed towards the center of Earth. S मतलब क्या है, सैटेलाइट। अच्छा सैटेलाइट की बात हो रही है, फिर से मुझे लगा ये है, तो ये अर्थ है और ये सैटेलाइट है।
This is Earth and this is satellite. Satellite का एक्सेलरेशन, सैटेलाइट के ऊपर फोर्स हमेशा अर्थ की तरफ लगेगा, तो ये भी होगा, बिल्कुल सही है। The angular momentum of S about centre of Earth changes in direction, बिल्कुल गलत है। एंगुलर मोमेंटम तो कंजर्व होता है बेटा, तो वो चेंज कैसे हो सकता है? तो एंगुलर मोमेंटम तो कंजर्व है, right. The total mechanical energy, बिल्कुल नहीं, टोटल मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट रहती है केपलर के मुताबिक। वैसे भी केपलर ने तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व बोला है। The linear momentum remain constant in magnitude, linear momentum change होगा बेटा, तो इसका आंसर हो जाएगा राइट। कोई भी डाउट हुआ कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, I would be happy to solve them. Next question आपके सामने है, बताइए इसका क्या होगा answer. This is a remote sensing satellite of Earth revolves in the circular orbit at a height of this one above the surface of Earth. The radius is this one, then the orbital speed of the satellite. Orbital speed आपको निकालनी है, कितना होगा। ये हाइट जो है, ये हाइट कितना है ध्यान से देखिएगा बेटा, ये हाइट आपको दिया हुआ है 25 into 10 raised to power 4 meter, right? ये हो जाएगा 250 किलोमीटर। 250 किलोमीटर तो कुछ भी नहीं होता है बेटा, 250 किलोमीटर इज नथिंग, ये बहुत ही कम है। H height is very very less than radius of earth. तो मतलब क्या है, ध्यान से देखना, अर्थ के पास यहाँ पे ये जो हो जाएगा इतनी हाइट वाला, इसको हम बोलते हैं नियर अर्थ सैटेलाइट। और नियर अर्थ सैटेलाइट जो है वो कितनी स्पीड से मूव करते हैं, अप्रोक्सीमेटली 7.9 किलोमीटर पर सेकेंड से। तो करना क्या है, वेलोसिटी ऑफ ऑर्बिटल वेलोसिटी निकालना है, रूट ऑफ जीएमए। अर्थ के पास वालों के लिए जो उसका डिस्टेंस है स्मॉल आर, वो रेडियस आर ई के अप्रोक्सीमेटली ही हो जाता है। इसको सोल्व करोगे तो आता है 7.9 किलोमीटर पर सेकेंड। ये तब है जब अर्थ के बिल्कुल पास हो, ये तो अर्थ से थोड़ा सा दूर है इसलिए 7.9 से थोड़ा सा कम हो जाएगा, आंसर वुड बी 7.6। ठीक है, देख लीजिए मैंने कैसे किया है, आप इसको या तो कैलकुलेट कर लो, बहुत ज़्यादा लेंथी पड़ेगा, इसलिए मैंने आपको आसान भाषा में ये बता दिया है। Everybody great, awesome awesome awesome. Next question आपके सामने है बेटा, ये रहा, बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा।
Find the velocity of satellite at height 80 kilometers, फिर से वही, फिर से वही मैक्सिमम जो होती है वो 7.9 होती है, अभी तो सिर्फ 80 किलोमीटर ही ऊपर है, तो इसको मैंने आपको बता दिया। किसी भी अर्थ के अराउंड एवरीबॉडी कोई भी पार्टिकल मैक्सिमम कितनी स्पीड से घूम सकता है, तो मैक्सिमम स्पीड हो सकती है वी मैक्स, वो हो सकती है 7.9 किलोमीटर पर सेकंड, अर्थ के बिल्कुल पास वाला। ये तो कभी हो ही नहीं सकता ऑर्बिटल स्पीड में, 8 भी कभी नहीं हो सकता, अप्रोक्सीमेटली 8 आप इसको बोल सकते हो। तो थोड़ा सा ऊपर है कितना, 80 किलोमीटर, 80 तो कुछ भी नहीं है, तो आंसर वुड बी 7.8, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा बता दीजिए, इस क्वेश्चन में काफी लोगों को डाउट होता है, तो, अ, देखिएगा आंसर क्या है, कैसे निकालना है, जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या है। At what height from the surface of Earth the gravitational potential and the value of G, this one and this one. Gravitation, gravity की value G would be minus 5.4 into 10 is to power 7. This is GM upon, uh, gravitation पर, अच्छा I am so sorry, ये तो आपको पोटेंशियल दिया हुआ है एवरीबॉडी। तो यहाँ पे gravity G जो है वो दी हुई है 6, which is equal to GM upon R E plus H का स्क्वायर, राइट। और पोटेंशियल दिया है minus five point four into ten is power seven, which is minus G M E upon R E plus H, right. इन दोनों को अगर मैं डिवाइड करता हूँ तो जी एम ई से जी एम ई कैंसिल, यहाँ से आ जाएगा आपके पास R E plus H is equals to, है ना, आर ई प्लस एच, ये हो जाएगा is equals to 5.4 into ten is to power seven upon six, six nine ज़ा फिफ्टी फोर, ये टेन इज टू पावर सिक्स हो जाएगा यहाँ पे। तो आपको एच निकालना था एवरीबॉडी, एच क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 9000 माइनस 6400 किलोमीटर, राइट। तो कितना आ जाएगा, 2600 किलोमीटर आ जाएगा। तो आंसर इज 2600 किलोमीटर, ठीक है। वेरी वेरी इजी बेटा, यहाँ से हम निकाल सकते हैं आंसर, ओके ना। यहाँ पे मैंने मास ऑफ अर्थ खुद से पुट नहीं किया, अगर आप मास ऑफ अर्थ यहाँ पे पुट कर दोगे तो आपका आंसर गड़बड़ा सकता है। तो मैंने क्वेश्चन नंबर 1 को क्वेश्चन नंबर 2 से डिवाइड किया है, तब जाके मेरा आंसर आया है। अगर मास ऑफ अर्थ खुद से पुट कर दोगे जो कि दिया नहीं है तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से बता दीजिए आंसर क्या होगा।
The ratio of escape speed of Earth to the escape speed of the planet whose radius and mean density are twice. Escape speed root of 2gme on Re, or you can say it is root of 2 small g into R, right? ये होता है। यहाँ से डेंसिटी की बात हो रही है ना, मीन डेंसिटी, तो मैं डेंसिटी वाली फॉर्म यूज करता हूँ, है ना। तो यहाँ पे V E is proportional to under root of G into R E, और स्मॉल जी जो होता है वो भी रो इंटू आर ई के प्रोपोर्शन होता है, तो ये हो जाएगा proportional to small G R E square होता है। तो मास को लिख दिया डेंसिटी इंटू, तो रो आर ई हो जाएगा ना, तो सॉरी, तो ये हो जाएगा जी को मैं लिख रहा हूँ रो इंटू आर ई और एक आर ई ऑलरेडी है तो आर ई स्क्वायर हो जाएगा। तो V E would be proportional to R E into under root of rho twice, whose radius and mean density is twice. तो ये ट्वाइस है और ये रूट टू हो जाएगा, तो टू रूट टू हो जाएगा, answer would be one by two root two, right. समझ में आया? तो यहाँ पे एस्केप स्पीड ये मैंने निकाल लिया, ठीक है। याद रखना है जी जो प्रोपोर्शनल होता है वो रो इंटू आर ई के प्रोपोर्शनल, ठीक है, वेरी नाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होने वाला है everybody. Due to starting starting from the centre of the earth radius R, the variation of G gravity की वैल्यू, ये तो बहुत आसान है, पचास बार कर चुके हैं, फोर्थ आंसर। नेक्स्ट बता दीजिए।
The satellite of mass m, everybody, is orbiting the Earth at a height h from the surface. The total energy of the satellite in terms of G naught, the value of gravity at the Earth's surface. Total energy was, uh, equals to minus G M E small m upon 2 times small r. ठीक है, ये होता है। स्मॉल आर की वैल्यू यहाँ पे R E plus H put कर देते हैं क्योंकि उसी फॉर्म में है, तो ये हो जाएगा R E plus H, right. यहाँ पे टाइम ये टोटल एनर्जी है, हमें निकालना क्या है जी नॉट की फॉर्म में, तो जी एम ई को मैं पुट कर देता हूँ small g into R E square into small m upon 2 times R E plus H, right. यहाँ से देख लीजिए ये आंसर आ जाएगा। तो small g R E square small m minus two m g R R E plus H, this looks like the answer. मैंने क्या, अच्छा नीचे टू भी है, ओके ये नहीं होगा, आंसर वुड बी फोर, नीचे ये टू बी, ठीक है। So this is the answer everybody, very very easy, कुछ भी खास नहीं किया मैंने, सिर्फ स्मॉल जी की वैल्यू पुट की है जो कि है G M E on R E square. Next question आपके सामने है, जल्दी से बता दीजिए आंसर क्या होगा। The energy required to escape a space shuttle of this one mass from the surface of Earth. देखो बेटा, एस्केप स्पीड कभी भी मास के ऊपर डिपेंड नहीं करती, वो हमेशा और हमेशा find the energy required, energy required space shuttle कितने की है उसके लिए एस्केप स्पीड वही रहती है, under root of two G M E on R E, ठीक है। एस्केप स्पीड हमेशा इतनी रहेगी, लेकिन एनर्जी पूछा है कितनी energy, energy would be total energy is equals to G M E small m upon 2 times R E. इतनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी, जितनी एनर्जी नेगेटिव है, जितनी एनर्जी नेगेटिव है उतनी ही पॉजिटिव दे दो। तो टोटल एनर्जी पहले कुछ ना कुछ थी which is minus G M E M upon 2 times R E. इतनी एनर्जी पहले थी, इतनी एनर्जी पॉजिटिव दे दोगे तो उससे वो एस्केप कर जाएगा। तो एनर्जी रिक्वायर्ड है ये बेसिकली, टोटल एनर्जी नहीं है, this is the energy required, energy required, right everybody, very nice.
राइट। तो यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा एवरीबॉडी। गीगा जूल्स में निकालना था, तो आ, सबसे पहले तो क्या करते हैं, ये एनर्जी बेसिकली इस एनर्जी को अगर आप सोल्व करोगे ना तो इसको आप इस फॉर्म में लिख लो, इस फॉर्म में लिख लो, ज़्यादा आसान हो जाएगा, बिकॉज इसकी वैल्यू आपको 11.2 पता है, राइट। इस फॉर्म में लिख लोगे तो ज़्यादा आसान हो जाएगा, अदरवाइज तो काफ़ी ईजी है। कि कैसे लिखोगे इस फॉर्म में, तो देखिए G M E upon R E को क्या लिख सकते हो, वी स्क्वायर बाय टू लिख सकते हो। तो G M E upon R E को V E square by two लिख सकते हो, एक टू फोर है तो ये हो जाएगा one by four M V E square, ये हो जाएगा one by four small M V E square, ठीक है। तो वन बाई फोर पता है, स्मॉल एम पता है, वी स्क्वायर पता है, पुट करनी है बस आंसर, वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। आंसर इसका जो है एवरीबॉडी कैलकुलेट जरूर करना है आपको, 24 आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से बता दीजिए आंसर क्या होगा। Acceleration due to gravity at height 1 kilometer above. The acceleration due to gravity 1 kilometer ऊपर is same as that of d depth. तो याद रखना है बेटा, यहाँ से अगर h ऊपर जाके जितनी gravity होती है उतनी ही आपको 2h नीचे जाना पड़ेगा, ठीक है। तो डेप्थ जो होती है वो 2h नीचे जाने पे सेम gravity में चेंज होता है, तो 2 किलोमीटर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। याद रखनी है ये चीज़। लेकिन ये चीज़ सिर्फ और सिर्फ तब होती है जब तक आपका हाइट जो है वो लेस देन फाइव फाइव पाँच सौ किलोमीटर, ठीक है। ऐसा क्यों, ये भी मैंने आपको बताया था आ, जब हमने gravity पढ़ी थी, ठीक है, जब मैंने चेंज इन gravitation पढ़ा था। Because change in change in height, change in gravity सिर्फ 10% होनी चाहिए। 10% gravity का ऊपर चेंज और नीचे चेंज डबल हाइट पे होता है, उसके बाद चेंज होने लग जाता है। तो ये फॉर्मूला हमेशा वैलिड नहीं है, ये फॉर्मूला आप हाइट लेस देन 500 किलोमीटर पे ही लगाओगे, ठीक है, ठीक है एवरीबॉडी। 500 था, कितना था, I am still little confuse, तो मेरे को चेक करने दो कितना था। हाइट uh, का फॉर्मूला, gravity का चेंज आना चाहिए 10%, तो पहले आता है 320 uh, किलोमीटर पे, है ना, टू एच बाई आर ई, तो टू इंटू एच, एच होता है एच अपॉन आर ई चौसठ सौ, तो is equals to any how. वैसे ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ, आपको याद ही होगा जब हम थ्योरी पढ़ रहे थे, ठीक है।
राइट। तो gravity का चेंज 10% कब होता है वो मैं देख रहा था एक्चुअली। तो 10% का चेंज होता है, अ, two H upon H is equal to दस परसेंट जीरो पॉइंट वन, तो ये हो जाएगा six forty upon two three twenty, three twenty, तो एच हाइट थ्री ट्वेंटी से कम होती है, ठीक है? 500 बोल देते हैं, वैसे थ्री ट्वेंटी होता है। एनी नेक्स्ट बताइए बेटा क्या होगा इसका answer. Two astronauts are floating, two astronauts are floating, two astronauts are floating in the gravitational free space. Gravitational free बेटा, gravity फ्री नहीं है, मतलब कैपिटल जी ही जीरो हो गया। तो आपको बताना है क्या होगा। The two will move towards each other, नहीं, move away from each other, नहीं, will become stationary, keep floating in the, हाँ कीप फ्लोटिंग, तो, uh, will become stationary, नहीं स्टेशनरी होगा नहीं बेटा, ये गलत है। कीप फ्लोटिंग जो भी उनके बीच के डिस्टेंस है कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप पहले से फ्लोट कर रहे हैं तो बाद में भी स्टेशनरी होने का कोई रीजन ही नहीं है, कोई भी यहाँ पे फ्रिक्शन नहीं है जो इनको स्टेशनरी कर सकता है, ठीक है। Next one, find the angular momentum of the satellite, L निकालना है, मास दिया हुआ है, द रेडियस आर, क्या हो जाएगा M V R, right, M V R, M कितना है 400, वी कितना हो जाएगा root of G M by R into R, सारी चीजें आ जाएंगी, सारी चीजें तो आ जाएंगी। 400 दिया है जी बेटा, यहाँ पे जेईई मेंस के भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ, एम्स के भी क्वेश्चन करा रहा हूँ, नीट के भी करा रहा हूँ, सब कुछ करा रहा हूँ, सब इंटरमिक्स्ड है, ठीक है, लेकिन सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो रेडियस दिया हुआ है, सब कुछ दिया हुआ है, आपको एमवीआर लगाना है, दैट्स इट। कैलकुलेशन तो यार बहुत ही आसान है, इसमें कुछ खास है नहीं, कैलकुलेशन करके आपका answer would be this. Angular momentum of the satellite of mass M, satellite था इसलिए मैंने सैटेलाइट की ऑर्बिटल वेलोसिटी का फॉर्मूला लगा दिया, root of G M by R, ठीक है। कभी भी root of G M by R कभी कमी मत, root of G M by R कमी लगाना, रूट ऑफ जी आर लगा देना ज़्यादा अच्छा रहता है, लेकिन उससे भी लेंदी हो जाएगा, यही सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन एवरीबॉडी बता दीजिए आपकी स्क्रीन पे। If the mass of the sun were 10 times smaller and the universal gravitation constant were 10 times larger, the following is not correct. Mass of the sun is ms by 10 कर दिया है और gravitation constant G 10 times कर दिया है, ठीक है, राइट। क्या क्या होगा? Raindrop will fall, fall faster. Raindrop नीचे आने का मतलब gravity, gravity G की वैल्यू होती है G M E upon R square, है ना, क्या ही फर्क पड़ेगा, कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। Walking on the ground would be more difficult, तो फ्रिक्शन के कारण डिपेंड करते हैं, नॉर्मल रिएक्शन के कारण, तो nu M G. Time period of simple pendulum of earth would decrease, G on the earth will, क्या होना चाहिए बेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
G on the earth will not change. अगर जी चेंज कर गया तो ये सारी चीजें चेंज कर जाएंगी। अर्थ का जी अर्थ के खुद के मास के कारण है, सन का उससे कोई लेना देना नहीं है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन पढ़ लीजिए बेटा और फिर इसका आंसर बताइए क्या होगा। अगेन जैसे मैंने हर क्लास में बोला है, आ, मैं आपको ज़्यादा लंबा वीडियो यहाँ पे नहीं दूंगा। आ, वैसे लाइव में ज़्यादा टाइम लगता है, रिकॉर्डेड में क्योंकि ऑडियंस नहीं होती तो जल्दी रिकॉर्ड हो जाते हैं, क्वेश्चंस जल्दी हो जाते हैं, तो इसलिए जो डेढ़ घंटे में चीज़ें होती हैं हो सकता है वो एक घंटे में ही रिकॉर्ड करके हो जाती है। इसलिए लेक्चर जो है वो ज़्यादा लंबा नहीं बनाऊंगा, वुड बी मैक्सिमम 45 मिनट्स और उतना ही रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बता दीजिए बेटा क्या होगा। Kinetic energy of planet in the elliptical orbit about sun at the position ABC दिया हुआ है। ए पे सबसे ज्यादा काइनेटिक एनर्जी, सी पे सबसे कम काइनेटिक एनर्जी, बी पे के इंटरमीडिएट, तो ए पे सबसे ज्यादा एबीसी, कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट बता दीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन एवरीबॉडी आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से बता दीजिए आंसर क्या होने वाला है। Satellite of mass is revolving in the elliptical orbit around the Earth. Earth के अराउंड ये मूव कर। The mean altitude at this one and this one are 1600, this one. Then the energy required, ये required है, to send the satellite in the orbit will be. Mm-hmm. कितना एनर्जी रिक्वायर्ड होगा इसको यहाँ पे सेंड करने। टोटल एनर्जी जो होता है बेटा वो क्या होता है, ये होता है minus G M mass of earth mass of satellite upon two times, ठीक है, ए। अब ए कहाँ से आता है, ये आता है distance of perigee plus distance of apogee divide by two. Distance of apogee perigee, perigee दोनों पता है आपको, है ना, तो यहां से ए आ जाएगा, टोटल एनर्जी आ जाएगी। तो मतलब जब कोई सैटेलाइट अर्थ के अराउंड घूम रही है तो उसकी टोटल एनर्जी कितनी है वो हमें पता है, ठीक है। Satellite mass is rolling the elliptical around earth, mean altitude दोनों हमने कैलकुलेट कर लिए हैं, ठीक है। देन द एनर्जी रिक्वायर्ड, सबसे बड़ी बात बेटा, सबसे बड़ी बात यहाँ पे क्या होगी, ध्यान से देखना, मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। ये अर्थ है, ठीक है। डिस्टेंस हमेशा हमें सेंटर से लेना होता है, तो यहाँ पे ये है, यहाँ पे ये है, ध्यान से देखते रहना, कुछ ऐसा। ये यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना दिया है, 1600।
और ये कितना है 6400, और ये कितना है 6400, और ये कितना है 1600। तो यहाँ से यहाँ तक का ये डिस्टेंस जो है ये आर ऑफ पेरिजी है, आर पी है, और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये R of apogee. Are of perigee कितना है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ किसी और कलर से। आर ऑफ पेरिजी जो हो जाएगा 6400 प्लस 1600, तो ये हो जाएगा 6474, ये हो जाएगा, अ, 64 and 1600 would be 8000 kilometre, right. और यहाँ पे आर ए जो है ये हो जाएगा सिक्सटी, सोलह सौ नहीं, 5600, सॉरी दिस इज 5600, तो 5600 प्लस 6400 तो कितना हो जाएगा 56 एंड 64, ये हो जाएगा बारह, बारह हज़ार किलोमीटर, राइट एवरीबॉडी। तो यहाँ से यहाँ तक का टोटल डिस्टेंस और यहाँ से यहाँ तक का टोटल डिस्टेंस हम निकाल चुके हैं आर ए और R P. Energy required to send the satellite in this orbit, यहाँ से इस ऑर्बिट में जाने की कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी वो देखिएगा। यहाँ पे जब वो है तो उसकी टोटल एनर्जी फाइनल कितनी है मैं निकाल चुका हूं। पहले तो ए कैसे निकालेंगे, A would be R A plus R P upon two, ठीक है एवरीबॉडी। तो यहाँ पे एक पार्टिकल है जिसकी टोटल एनर्जी 1 है, यहाँ पे जो पार्टिकल है उसकी टोटल एनर्जी 2 है, टोटल एनर्जी 2 की वैल्यू इतनी है और टोटल एनर्जी 1 मतलब यहाँ पे, तो ध्यान से देखते रहना, यहाँ पे अर्थ की सरफेस पे टोटल एनर्जी कितनी होती है, अर्थ की सरफेस पे टोटल एनर्जी तो minus G M E M S upon R E होती है, जो कि पोटेंशियल एनर्जी के इक्वल है। तो यहाँ पे उसके पास पोटेंशियल एनर्जी है, यहाँ पे उसके पास टोटल एनर्जी है, यहाँ से यहाँ जाने के लिए कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी, एनर्जी रिक्वायर्ड वुड बी दोनों का सम, तो total energy 1 minus total energy, this would be the answer, sorry 2 minus 1, because 2 ज्यादा होगी, 1 माइनस दिस 1, ठीक है। एम्स का आया वो क्वेश्चन है बेटा, इसलिए थोड़ा सा लेंदी है, बट स्टिल कंसेप्ट बहुत ज्यादा जरूरी है। 1 पॉइंट से 2 पॉइंट पे जाना है, this point was 1 and this point was 2। मैंने 1 पे टोटल एनर्जी निकाली, अब 1 पे तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी है ही नहीं, वो तो हमें देनी है। तो 1 पे कितनी काइनेटिक एनर्जी दें कि वो 2 पे पहुंच जाए, तो वो हो जाएगा 2 और 1 के बीच की जो एनर्जी का डिफरेंस है उतना। मैंने दोनों की एनर्जी लिखी, दोनों का डिफरेंस निकाल लिया। जब कोई कोई चीज़ ऑर्बिट करती है उसकी टोटल एनर्जी ये होती है, और जब कोई बॉडी रेस्ट पे होती है तो उसकी टोटल एनर्जी उसकी नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी के इक्वल ही होती है, तो दोनों का माइनस करती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अगर समझ में ना आए कमेंट बॉक्स में लिख देना, I would be happy to answer. और एक ऐसे निकालना है वो मैंने आपको सिखा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, 10 सेकंड का टाइम है, पढ़िए सोचिए, मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है।
मैं हूं अभिषेक बारेट और।
देखिए, there is a satellite of mass this one revolving around the earth. The radius is this one, maximum and minimum distance is 1200 and 2400. Approximate time period, time period is equals to, uh, ये हो जाएगा 4 pi square upon g mass of earth into a raised to power t square a raised to power three by two. बस आपको a निकालना आना चाहिए, फिर फॉर्मूला लगाना है। A की वैल्यू क्या है बेटा, ये हो जाएगा फिर से maximum into R one plus R two by that's it. बहुत ही आसान है, सब कुछ हमें दिया हुआ है। सैटेलाइट का मास कभी यूज नहीं होगा यहाँ पे, mass is revolving around the earth, तो यहाँ पे सिर्फ अर्थ का यूज होगा, मास का यूज नहीं होगा। अर्थ का आपको खुद से, the radius of earth is this one, maximum minimum distance from the surface of earth is 1200 and 2400। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, अर्थ की सरफेस से डिस्टेंस दिया हुआ है, आपको 6400 उसमें जोड़ना पड़ेगा, तब आपको ये चीज करनी पड़ेगी, ठीक है। और द अप्रोक्सीमेट टाइम पीरियड आपको निकालना है कितना होगा, ठीक है। यहाँ से ये फॉर्मूला लगाना है, very very easy. A R one क्या आ जाएगा, R one would be 1200 plus 6400, और आर टू क्या आ जाएगा, it would be, uh, 2400, 2400 plus 6400, ठीक है। तो यहाँ से ए आ जाएगा, ए की वैल्यू पुट कर देना, दैट्स इट। आंसर इसका आएगा 2 आवर्स, ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जियोसिंक्रोनस का मतलब होता है जियो स्टेशनरी। एक सैटेलाइट है जो कि जियो स्टेशनरी है, अर्थ के रिस्पेक्ट में stationary. What will be the orbital radius? आपको पता है ऑर्बिटल रेडियस कितना हो जाएगा, 42400 किलोमीटर, क्योंकि उसका रेडियस पूछा है बेटा। आप लोगों को तो हाइट पता होगी, हाइट होती है 36,000 किलोमीटर, लेकिन उसका ऑर्बिटिंग रेडियस पूछा है तो ये स्मॉल आर निकालना है। तो orbiting radius is small r which is 36,000 plus 6400 would be approximately 42400 kilometre. ये आंसर इसका होता है, आंसर इसका एग्जैक्टली 1 है। देख लीजिए कहाँ छोटी छोटी आप मिस्टेक्स करते हो, और जब अगेन सिर्फ बेटा इसको कथा की तरह मत सुनना कि मैं कथा कर रहा हूँ तुम सुन रहे हो, ये मत करना। जब मैं क्वेश्चन देता हूँ उसको पोज करना, खुद से करके देखना, फिर पोज को हटा देना, फिर मेरा सोल्यूशन देखना, ठीक है। वेरी नाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को मैं दे रहा हूं, बताइए इसका आंसर क्या होगा।
देखिए, there is a satellite which is revolving around the earth such that such that the minimum and the maximum distance, फिर से ये दिया हुआ है, फिर से same question, the velocity of the satellite when it is at a distance from the earth is minimum. तो डिस्टेंस एट पेरिजी निकालना है, ठीक है, क्या हो जाएगा, under root of g mass of earth upon a into होता है R A upon R P. Very very important ये होता है, मतलब ये कि यहाँ पे ऐसा सैटेलाइट था, ये सन था, सॉरी ये अर्थ है, और यहाँ पे हमें निकालनी है वेलोसिटी कितनी है, ये वेलोसिटी एट द पेरीजी है, ठीक है। कैसे निकालेंगे, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, ये है आर ऑफ पेरोजी, ये है आर ऑफ एपोजी, ठीक है। तो आर ए आर पी पता है, ए पता है, ए कैसे निकालना है, वही R one plus R two by two, right. Same type के क्वेश्चन है बेटा, तीसरा क्वेश्चन सिमिलर टाइप का करा रहा हूँ, इसलिए इस, इसके ऊपर मैं ज़्यादा टाइम नहीं लगा रहा हूँ। यहाँ का भी फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए एपोजी का। एपोजी के केस में क्या हो जाता है, आर पी अपॉन आर ए हो जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सिर्फ फॉर्मूला लगाना है, you will get the answer. Again AIIMS और नीट के ये क्वेश्चंस हैं सारे। इसका आंसर जो है वो बेटा वो है seven point nine one ten is to power three. देख लीजिए इसका आंसर। फिर से अर्थ सरफेस दिया हुआ है, आपको 800 में से 6400 और 24 में से 6400 जोड़ना पड़ेगा। इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। आपको हमेशा सेंटर से डिस्टेंस लेना होता है, जैसे कि मैंने पहले बताया, आपको आर एच जोड़ना होता है, ठीक है, जैसे हमने इस केस में बताया था, राइट। तो यहाँ पे आर पी और ये कैसे निकालना है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो आर पी, ये आर पी है, तो ये हो जाएगा R P plus R A upon two. That's it everybody. Uh, this is, um, this is my profile at Unacademy. आज के लिए हम PYQs यहीं पे ही खत्म करते हैं। This is my profile at Unacademy. आप इस प्रोफाइल पे जाके मेरे को फॉलो कर सकते हैं, बिकॉज इससे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहेंगी जब भी मैं कोई कोर्स या फिर कोई स्पेशल क्लासेस लॉन्च करूंगा, ठीक है। अभी जाइए, ज्वाइन कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए। ये मेरा प्लस पे कोर्स चल रहा है एवरीबॉडी, इसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। बाय द वे अभी मैं, अ, स्पेशल क्लासेस करा रहा हूँ, अ, वेव ऑप्टिक्स किया, तो आप वो कर सकते हैं। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन एवरीबॉडी, इंडिया के टॉप एजुकेटर्स अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के थ्रू पढ़ा रहे हैं। कोटा की जो स्टडीज़ है वो भी ऑनलाइन आपके घर पहुंच जाएगी, आपको कोटा नहीं जाना पड़ेगा, आपको किसी बड़े शहर में एक बढ़िया कोचिंग में जाने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज सब कुछ आपको घर पे मिल जाएगा, ठीक है। और लाइव क्लासेस यहाँ पे आपको मिलती हैं, लाइव क्लासेस आपको इंटरेक्शन विद योर एजुकेटर्स मिलता है, live polls and leader boards, test series and this one. These are some of the things which are very very important, तभी आप, आप अपनी, अपना मनचाहा रैंक ले सकते हो, ठीक है?
अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के जो प्राइसेस हैं एवरीबॉडी, एन ए टेन कोड लगाने के बाद वो दस परसेंट कम हो जाते हैं because N A ten is Nitin Arora ten, दस परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। एक साल के लिए जो है वो थर्टी फोर थाउजेंड, दो साल के लिए जो है वो है फिफ्टी थाउजेंड का प्राइस आपके लिए है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन एवरीबॉडी, अगर आप लोगों को, अगर आपको लगता है कि प्लस, अ, में, अगर आपको लगता है कि आपको एक पर्सनल मेंटरशिप की ज़रूरत है, अगर आप हमेशा होम ट्यूशन्स में पढ़े हैं और आप एक पर्सनल टीचर से पढ़े हैं, तो प्लस में तो एक क्लासरूम होता है, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, हो सकता है आपके ऊपर, अ, एजुकेटर पर्सनल ध्यान ना दे पाए, उसके लिए आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं बिकॉज इसमें प्लस के सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, प्लस एक्स्ट्रा कुछ चीज़ें मिलती हैं। और इसकी जो फीस है वो sixty five thousand and one lakh for one year and two year, one two year, ठीक है। अगेन एन ए टेन कोड आप यहाँ पे भी लगा सकते हो दस परसेंट के डिस्काउंट के लिए। ओके एवरीबॉडी, यूजीएमटी जो है यहाँ आप इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के मॉड्यूल वाइज टेस्ट होते हैं which are on every Saturday. Quiz मैं नहीं ले सकता बिकॉज ये रिकॉर्डेड सेशन एवरीबॉडी, बट हर लाइव सेशन में हम क्विज लेते हैं at the end of the lecture. Do subscribe to this video, do subscribe to this channel, do like this video, do share this video and on hashtag hello physics everybody. Uh, these are the sister channels, आप इनको जाइए जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए and N A ten is my code, इस कोड को अप्लाई करना for Unacademy subscription. Thank you everybody, thank you for listening and that's it for today. I will see you guys next time. तब तक के लिए बाय बाय।